हेलो दोस्तो दिसे सत्यम भारती आयस इंटर्व्यू के दोरान उमीदवार से पूछा गया कि वह कौन सी चीज है जो लड़की कुवारी होने तक कभी नहीं कर सकती है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही आयस इंटर्व्यू के दोरान पूछे गए सबाल और उनका जबाब बताएंगे जो आपके दिमाग की बत्ती जला देंगे तो चलि दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं फर्स्ट कोश्चन है बोर्ड में मन ने महिला उमीदबाट से पूछतो एक कहा कि यह बताईए क्या खुले आम पबलिक प्लेस में किस करना इलीगल है महिला उमीदबाट ने जबाब दितुए कहा सर आईपीसी सेक्षन 294 के अनुशार पबलिक प्लेस में किस करना या हग करना गेर कानूनी है अगर ऐसा कोई करता है तो उसके खिलाब कानूनी कारवाई हो सकती है 2007 में अभी नेतर रिचर्ड गेरी ने दिल्ली में के एट्स जागरुकता कारे करम के दोरान शिल्पा शेटी को चूमा था जिस बजा से भारती अदालत ने रिचर्ड गेरी के खिलाव वारेंट जारी कर दिये थे इसके अलाबा कोई किसी नावालिक को किस करता है तो वह एक गंभीर अपराद की शिर्ड़ी में आ जाता है तो दोस्तो इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंड करके जरूर बताएं Second question है वह कौन सा काम है जिसे लोग मनने के बाद भी कर सकते है दोस्तो अपने दिमाग पर जोड डालिये और सोचिये कि ऐसा कौन सा काम हो सकता है दोस्तो उमिदवार ने इसका जवाब देतो हुए कहा सर अंगदान भारत में कोई भी अपनी मर्जी से अंगदान कर सकता है Next question है उमिदवार से कहा गया मालो आप एक जिले के डिम हैं और अख़तीच के दिन आपके जिले में बहुत से बाल बिबा होने वाले हैं आप कैसे रोकेंगे और बिधाय का प्रेसर भी है कि आप कुछ ना करें उमिदवार ने कुछ देर सोचा और फिर कहा सर अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं बहां के कुछ ऐसे इस्थानी लोगों से मिलूँगा जो इस बाल बिबा प्रथा के खिलाफ होंगे और इसे रोकने में उन लोगों का सयोग लूँगा और इसके अलाबा जो भी गिरामर इस तर पर कुछ प्रदान होंगे उनको आदेश भेजूंगा कि ऐसे कोई भी कार्य करम उनके इलाके में होता है तो उनकी जिम्मेदारी ही होगी उमिद्वान ने कहा सर इस परकार्ड से मैं बाल भिबा कार्य करम रोकने का प्रयास कर सकता हूं और जहां तक बिधाय के प्रेशर की बात है तो बाल भिबा एक कानोनी अपराद है इसलिए मैं उनका आदेश नहीं मानूँगा दोस्तों इंटर्विव के दोरान बोडवेमन ने लोजिकल सबाल पूछते हूए कहा कि वह कौन सी चीज है जो लड़की कुबारी होने तक कभी नहीं कर सकती है इस पर उमिद्वान ने थोड़ी देट सोचने के बाद जबाब देते हूए कहा सर ऐसी बहुत सी चीजे हैं जैसे कि सिंदूर नहीं लगा सकती, मंगल सूतर नहीं पैन सकती और तलाग नहीं दे सकती अगर दोस्तों आप ऐसी ही किसी और चीज के बारे में जानते हैं तो हमें कमेंड करके अविश्य बताएं फाइनल कोशन है, उमिदबार से पूछा, यह बताएं एक बार एक बकिल के बेटे का एकसिडेंट हो गया कुछ लोग उसे होस्पिटर लेकर गए, लेकिन जैसे ही अस्पताल के ओपरेशन थ्रेटर में डॉक्टर ने उसे देखा तो डॉक्टर ने कहा, यह तो मेरा बेटा है, लेकिन वह तो बकिल का बेटा था, तो यह कैसे संबब है? दोस्तों, उमिद करता हूँ कि वीडियो में मज़ा आई रहा होगा, तो इस वीडियो के लिए एक लाइक का बटन जरूर से दबा दीजिए उमिद्बान ने अपनी सोजबूस से जबाब देतोवे कहा, सरमाना बकिल उसका बाप है, पर डॉक्टर उसकी माह थी, सिंपल